नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। देश में अजूबा की घटनाएं आए दिन दिखती है या देखने को मिलती है, लेकिन बिहार में अजूबा अक्सर देखा जाता है। जी हाँ, बिहार में करोड़ों की लागत से बनने वाले पुल ताश के पत्ते की तरह भरभरा कर गिर जाते हैं और ये एक बार नहीं, पिछले पाँच सालों में अब तक दस बार हो चुका है। और हैरानी की बात यह है कि ये गिरने वाले पुलों में कई पुल का बजट हजार करोड़ से भी ज़्यादा के थे। अभी हाल ही में एक पुल गिरे हैं और इस पुल का बजट जो है 20 करोड़ से ज़्यादा था और पिछले तेरह सालों से बन रहा था। पुल गिरने के बाद पुल बनाने वाले या उस काम में लगे इंजीनियर को सस्पेंड कर दिया गया है। सरकार की ओर से जांच टीम बैठा दी गई है, यानी कि लीपा पोती का पूरा इंतजाम कर लिया गया है। हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट संतोष कुमार जी हैं, इनसे समझते हैं कि क्या ये इल्ज़ाम सरकार पे हम गलत लगा रहे हैं या सचमुच में ऐसा है। सर, आप ही बताइए।
देखिए, पुल गिरना ये कोई पहली घटना नहीं है। लगातार पुल गिर रहे हैं, लेकिन जब भी पुल गिरते हैं तो हल्ला हंगामा, जांच और मामले की लिपापोती हो जाती है। पुल ही नहीं, डेवलपमेंट का कोई भी काम होता है और उसमें खामियां निकलती है तो उसके लिए पूरी तरह से जवाबदेही नौकरशाही और सरकार की है, होती है। IAS ips अधिकारी, IAS अधिकारी जो हैं, चाहे जो मंत्री हैं, मुख्यमंत्री हैं, पूरी सरकार की जवाबदेही होती है। सरकार ऐसा मतलब ऐसी प्रक्रिया है सरकार की कि जिसके कारण काम बेहतर नहीं होते हैं। आज भी हम लोग क्यों उदाहरण देते हैं भाई कि अंग्रेज़ों के ज़माने का बना पुल आज भी नहीं गिर रहा है, अंग्रेज़ों के ज़माने का बना बिल्डिंग आज भी स्थिर है, और अभी हमारे बिल्डिंग बन रहे हैं और 20 साल 50 साल पुरते पुरते धराशायी हो जाते हैं। तो इसकी मूल वजह सरकार और नौकरशाही है। आप एक उदाहरण लोगों को जानकारी नहीं होगी कि टेंडर प्रक्रिया जो है, जो भी विभागों का टेंडर प्रक्रिया है, चाहे भारत सरकार का हो या बिहार सरकार का, मतलब सरकार की योजना बनती है, मान लीजिए अगर 100 करोड़ में ये काम होना है तो उसमें लोग बिलो टेंडर डालते हैं, 10%, 20%, 30%, 40-40% तक बिलो टेंडर चले जाते हैं। तो सरकार ने किसी भी पुल का या बिल्डिंग का प्रोजेक्ट सरकार ने बनाया कि हमको 100 करोड़ में एस्टीमेट बनाया गया कि भाई 100 करोड़ में बनना है, और कोई व्यक्ति अगर टेंडर डाल रहा है कि हम 60 करोड़ में बना देंगे, तो कहाँ से संभव है? या तो सरकार ने गलत एस्टीमेट बनाया खाने के लिए, या
जी जी।
सरकार साठ करोड़ में बनवा रही है तो उसको एक साठ करोड़ में अगर गलत नहीं बनाया है सरकार ने एस्टीमेट, नौकरशाही ने एस्टीमेट सही बनाया है अगर, तो कोई साठ करोड़ में उसको कैसे टेंडर दिया जा रहा है, कैसे वो काम करेगा? तो रेती के जगह, सीमेंट की जगह रेती मिला करके करेगा, तो ऐसे ही पुल धराशायी होगा। आप यही प्रक्रिया चल रही है, मतलब इतना घटिया मतलब स्थिति हो गई है कि एक बार विधायकों ने मामला उठाया था मुख्यमंत्री के समक्ष, तो हो गया था कि 10 परसेंट से बिलो, 15 परसेंट से बिलो कोई नहीं जाएगा, फिर उस मामले को हटा दिया गया। भारत सरकार में रेलवे वेलवे में तो 40 परसेंट तक जाता है टेंडर नीचे का मामला, तो कहाँ से बेहतर कार्य होंगे? और अभी पुल गिर गए तो क्या हुआ, जूनियर इंजीनियर, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को बर्खास्त कर दिया जाएगा, ठेकेदार को ब्लैक लिस्टेड कर दिया जाएगा, लेकिन उसके जड़ में कोई नहीं जाता है। जो बुनियाद है, जड़ को तो ठीक कीजिए। और बगैर कमीशन का कोई काम होता है क्या? मान लीजिए कोई भी टेंडर लेते हैं तो 15 से 20 परसेंट तक नौकरशाही, इंजीनियर, सभी लोगों का कमीशन बंधा हुआ है, किसी से छुपा हुआ नहीं है। विधानसभा तक में मामला उठा कि भाई मेरे फंड में भी कमीशन मांगा गया, रामदेव राय ने उठाया था तो मुख्यमंत्री ने जांच का आदेश दिया था। तो कमीशन खोरी इतना, तो एक तो 40 परसेंट पर 100 करोड़ का काम उसमें 40 परसेंट डिस्काउंट कर दिया तो 60 करोड़ पर आ गया। अब 60 करोड़ में भी 20 परसेंट कमीशन जाएगा तो 12 करोड़ वो हटा दीजिए, तो कितना बच गया? 48 करोड़ में 100 करोड़ का काम 48 करोड़ में कहाँ से अच्छा बेहतर काम होगा? तो सरकार को इस पर गंभीरतापूर्वक विचार करना चाहिए। और टेंडर प्रक्रिया जो है, पहली बात को तो टेंडर प्रक्रिया भाई जितना सरकार ने बनाया उतना ही में टेंडर होगा, उसे अपर में भले जो डालेगा उसमें लॉटरी सिस्टम रखे, जो भी जिसका कागज बढ़िया उसको दे। अरे भाई बिलो में ही डाल रहा है 10 परसेंट बीस परसेंट लोग बिलो में डाल रहे हैं, तो कैसे बेहतर काम कर सकते हैं?
संतोष जी, जिस तरह से आ, काम आ, जो है टेंडर प्रक्रिया ही गलत है, लेकिन इन प्रक्रियाओं के बीच जिस तरह से जब भी कोई हादसे होते हैं उसके बाद जूनियर इंजीनियर, इंजीनियर या उस प्रोजेक्ट से जुड़े छोटे प्यादे को जो है बलि का बकरा चढ़ा दिया जाता है। क्या इसमें मुख्यमंत्री, जो मंत्री संबंधित हैं और जो IAS अधिकारी हैं, जो उस विभाग के सचिव हैं, प्राइमरी जिम्मेदारी उनकी नहीं बनती? क्या वे अपने कान में तेल डालकर, आँख में तेल डालकर चुपचाप जो है मतलब पड़े रहते हैं, कभी वो देखने नहीं जाते चीज़ों को?
निश्चित तौर पर आज जो हमारा तंत्र भ्रष्ट हुआ, आज जो मतलब विकास कार्य जो भी हो, मतलब भवनें धराशायी हो जाती है, पुराने भवनें चमक रही है, नए भवन ज़्यादा दिन तक नहीं टिकते हैं, रोड बनते हैं और गड्ढे हो जाते हैं, पुल बनने से पहले, उद्घाटन से पहले टूट जाते हैं। तो उसके लिए पूरी तरह से नौकरशाही जिम्मेवार है। वो बस नौकरशाही अगर ठीक हो जाए तो भाई सब कुछ अच्छा हो जाएगा। नौकरशाही और नेता, मंत्री, सबसे पहले ज़्यादा ज़रूरी है नौकरशाही को, IAS अधिकारियों को, क्योंकि उनमें इतनी ज़्यादा भ्रष्टा मतलब भ्रष्टाचार में इतने ज़्यादा लिप्त हो चुके हैं नौकरशाही के लोग कि अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं आप। और पुल जब गिरता है तो भाई कार्रवाई तो भाई होना चाहिए सरकार पे ना, मंत्री को हटना, इस्तीफा देना चाहिए, IAS अधिकारी जो है सचिव है उन पर होना चाहिए, जो चीफ इंजीनियर है उन पर। तो छोटे प्यादे जूनियर इंजीनियर पर बलि का बकरा बना दिया जाता है, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को बलि का बकरा बना दिया जाता है, प्रोजेक्ट इंचार्ज को बलि का बकरा बना दिया जाता है। तो ये लिपापोती का मामला है, आप देख लीजिए ना भाई, कोई एक दो पुल गिरे हैं क्या? एक ही पुल दो दो बार गिरे, धराशायी हो रहे हैं।
जी बिल्कुल।
और इस तरह से मतलब ऐसा लगता है कि भाई यहीं की बात नहीं है, गुजरात में भी पुल गिरे थे, पूरे देश में हो रहा है।
अभी जब nitish kumar tejashwiyadav के साथ सत्ता में थे तो भी पुल गिरा और फिर तेजस्वी की जमकर आलोचना की गई, लेकिन मेरे ख्याल से जो पुल गिर रहे हैं उसके जड़ में bjp और jdu ही है।
देखिए, किसी पार्टी विशेष को bjp और jdu को जड़ में कैसे डाल सकते हैं भाई? न rjd दोषी है, न bjp, न jdu. इसमें जो सत्ता पे बैठे हुए लोग हैं, चाहे किसी भी दल के हों, चाहे नौकरशाही हों, तो वो जिम्मेवार है।
जी जी जी।
चाहे
मेरा कहने का मतलब ये है संतोष जी कि जितने भी टेंडर हुए और जो टेंडर में जाहिर है कि मंत्री की भूमिका रही होगी, जो सचिव होंगे उनकी भूमिका रही होगी, जो सत्ता प्रतिष्ठान में सीएम की कुर्सी पे बैठे हैं उनकी भी भूमिका है, तो इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूँ।
देखिए देखिए आप भूमिका ऐसे आरोप बोल दीजिएगा तो वो आप साबित नहीं कर सकते हैं कि मंत्री की भूमिका, IAS अधिकारी की भूमिका, इंजीनियर की भूमिका। टेंडर प्रक्रिया को इस तरह से बनाया गया है कि भाई ऑनलाइन टेंडर होगा, ये प्रक्रिया है, मतलब इसमें ये टेंडर डालेंगे, इनका टेक्निकल टेंडर पास होगा, फिर फाइनेंशियल खुलेगा। मतलब नियम प्रक्रिया में आप नहीं पकड़ सकते। नियम प्रक्रिया इस तरह से बनाया गया है कि आप किसी को दोषी नहीं ठहरा सकते हैं। मतलब सब कुछ ऑनलाइन है, सब कुछ पारदर्शी है दिखाया जाता है, लेकिन होता वही है जो नौकरशाह चाहते हैं। लेकिन पारदर्शिता अगर आप कोर्ट में जाइएगा तो इतनी पारदर्शी तरीके से होता है कि कोई आप आरोप नहीं लगा सकते हैं।
भाई इतनी ट्रांसपेरेंसी है संतोष जी, तो फिर इसमें जूनियर इंजीनियर कैसे दोषी है, क्योंकि उसके ऊपर जो इंजीनियर है।
उस मैं मैंने कहा ना, ट्रांसपेरेंसी कागज पर दिखती है, कंप्यूटर में दिखती है, लेकिन मान लीजिए ये टेंडर निकला, एक पुल का एक सिंपल उदाहरण दे देता हूं मैं, ये टेंडर निकला, इसमें टेंडर निकलने के पहले तय हो जाता है कि भाई किसको टेंडर देना है।
जी जी।
उसके लिए टेंडर उसी तरीके से निकाला जाता है। जैसे उदाहरण आपको दे देता हूँ मैं कि एक पुल का टेंडर निकला, तो उस पुल का जब टेंडर निकाला जाएगा तो उसमें निकाला जाएगा कि भाई आपके पास कौन-कौन सी मशीन है लेटेस्ट, ये मशीन आप खरीद लीजिए पहले लेटेस्ट मशीन। जो मान लीजिए पाँच हज़ार करोड़ का टेंडर है तो पाँच हज़ार का टेंडर है तो पाँच पाँच सौ करोड़ की जो मशीन आती है वो मशीन जिसके पास होगा वो टेंडर भागेगा, मतलब वो एक साल के अंदर खरीदा हुआ।
भरेगा,
और वो मशीन ऐसी है सौ करोड़ की, पचास करोड़ की, दस करोड़ की, कि वो मशीन ऑर्डर पे ही आने में छः महीना लगता है, कोई ऑर्डर डालेगा और टेंडर में डाला जाएगा कि भाई छः महीना के अंदर चाहे एक साल के अंदर की नई मशीन होगी उसी को अप्लाई कर सकते हैं। उसमें आपका टेक्निकल दे दिया जाएगा कि आपको इतने लाख, इतना करोड़ का काम का अनुभव हो, आपके पास इतना इलेक्ट्रिक के काम का अनुभव हो, आपके पास आपके पास जो जो अनुभव होगा वो डाला जाएगा और बाकी लोगों को टेक्निकल रूप से छांट दिया जाएगा, बाकी लोगों के पास वो कागज़ नहीं रहेगा।
छाड़ दिया जाए।
अगर कोई गलती से बाहर की कंपनी किसी के पास सेम है, अगर वो डाल दिया है तो उसको फिर दबाव डाला जाएगा कि आपको दूसरा प्रोजेक्ट दिया जाएगा, आप इसमें हिस्सेदारी ना लें, नहीं तो आपको काम नहीं करने दिया जाएगा। वो डर से वापस ले लेता है टेंडर। तो पारदर्शी है, लेकिन भीतर ही भीतर खेल होता रहता है, जिसका परिणाम ये है कि ये पुल गिर रहे हैं, बिल्डिंगें गिर रही हैं, मतलब स्कूल के बिल्डिंग गिर रही हैं, सरकारी बिल्डिंग गिर रही है। आप देख लीजिए ना भाई, मतलब पचास साल भी बिल्डिंग नहीं टिकती है। पहले अंग्रेज़ों के ज़माने के सौ साल पुराने बिल्डिंग आज भी विधानसभा देख लीजिए, सचिवालय देख लीजिए, खड़ा है, कुछ नहीं हुआ है।
बिल्कुल। कितने रेलवे के बहुत सारे पुल हैं जो जी जी।
पुल है, कोइलवर पुल ले लीजिए, आज तक चल रहे हैं। और अभी नया विधानसभा बना है, वो देख लीजिए स्थिति क्या है। मतलब सौ साल पुराने विधानसभा यथावत है एकदम, लेकिन नए विधानसभा में देखिए दरार आ गई है, मार्बल अभी उसके खराब होने लगे हैं, टाइल्स अभी खराब होने लगे हैं। तो ये प्रक्रिया है, तो प्रक्रिया में खामियां हैं। मतलब जो बनाए जाते हैं नौकरशाही, नौकरशाही इतनी ज़्यादा भ्रष्ट हो चुकी है, ये पुल गिरते रहेंगे, लोग मरते रहेंगे, उनके कानों पर जू नहीं रेंग सकती।
उससे कोई फर्क
बलि का बकरा छोटे प्यादों को बनाया जाता रहेगा और बड़े प्यादे आराम से निकलते जाएंगे। और भी छोटो छोटा प्यादा भी जो बलि का बकरा बनाया जाता है, उसमें आप देखिएगा, उसमें भी जाति विशेष विशेष पर ज़्यादा टारगेट किया जाता है। जो दलित पिछड़े रहते हैं उन लोगों को टारगेट किया जाता है। और गलती से कोई मतलब सवर्ण में आ गए, गलती से कोई मतलब रॉयल ब्लड वाले आ गए, तो उनको तत्काल सस्पेंड कर दिया जाएगा, लेकिन छः महीना बाद देखिएगा फिर उनका ट्रांसफ़र करके पोस्टिंग किया कर दिया जाएगा। और जो दलित पिछड़े के रहेंगे उनको जेल में डाल दिया जाएगा, वो सड़ते रहेंगे। सुधीर कुमार इसके ताज़ा उदाहरण है IAS अधिकारी। आज तक बता दीजिए कि कोई IAS अधिकारी जो कि तीन दो साल तीन साल जेल में रहा हो, सुधीर कुमार जेल में रहे, पिताजी के मरने पर भी उनको बेल नहीं मिला, चूँकि दलित अधिकारी थे तो उनको पनिश मिला। यही अगर कोई रहते अगली जाति से तो उनको कुछ नहीं होता।
मतलब मतलब ये साफ है कि सत्ता प्रतिष्ठान में बैठे ऊपर से लोग नीचे तक या नीचे से ऊपर तक सब के सब भ्रष्ट हैं।
अरे भ्रष्ट नहीं है तो ब्लैक लिस्टेड कंपनियों को क्यों टेंडर दे दिया जाता है? आप उदाहरण देख लीजिए ना, कई कंपनियां हैं जो ब्लैक लिस्टेड हैं दूसरे जगहों पे, दूसरे राज्यों में ब्लैक लिस्टेड है, लेकिन यहाँ कंपनी में उसको बिहार में टेंडर दे दिया जाता है, चाहे भारत सरकार में टेंडर दे दिया जाता है। वो छुपा लेता है, वो ब्लैक लिस्टेड वाला नहीं देखते हैं लोग, अनदेखा करके उसको टेंडर दे देते हैं। बाद में कंप्लेन आता है तो उसकी जांच होती है, होते रहती है, तब तक वो आधा काम कर दिया रहता है, बिल भी पास करा दिया जाता है। तो ये सारा का सारा काम मिली भगत से होता है। नौकरशाही की मिली भगत, राजनेताओं की मिली भगत, अभियंताओं की मिली भगत से ये काम हो रहा है। मतलब हमारे आपका, हमारा टैक्स का पैसा, आपका टैक्स का पैसा से ये पुल बन रहा है, चाहे रोड बन रहा है, और ये पुल गिर रहे हैं तो हमारा पैसा, पैसे की लूट हो रही है, आपके पैसे की लूट हो रही है। और लूट कौन रहे हैं? तो ये नौकरशाह है, मेन जिम्मेवार वही है जिनको कि सारी सुविधाएं मिली हुई है। अगर कोई राजा है तो नौकरशाह है, उनको सारी सुविधाएं मिलती है, लेकिन फिर भी वो भ्रष्टाचार में लिप्त रहते हैं।
लूटते हैं।
सबसे ज़्यादा कोई भ्रष्ट है तो नौकरशाह है।
तो पुल गिरने की घटना को अजूबा के तौर पर मत देखिए, पुल गिरते रहेंगे, लोग मरते रहेंगे और इससे नौकरशाहों या यूं कहें कि सत्ता प्रतिष्ठान में बैठे लोगों के कानों पर जू नहीं रेंगेगा। उनके लिए ये इंटरटेनमेंट है, इंटरटेनमेंट है, इंटरटेनमेंट है। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना महत्वपूर्ण सुझाव और विचार ज़रूर दें। धन्यवाद।